इनको पंजाब, हरियाणा और उत्तराखंड भेज करके वहाँ जो सेब और किन्नू के लगे हुए ऐसे वैक्सिंग और ग्रेडिंग प्लांट थे, वो दिखा करके तैयार करने के उपरांत राष्ट्रीय बागवानी मिशन योजना अंतर्गत इनको यहाँ साठ लाख बीस हज़ार रुपये की संतरा की वॉशिंग, ग्रेडिंग और वैक्सिंग यूनिट लगवाई, जिसके लिए विभाग ने चौदह लाख सतहत्तर हज़ार रुपये का इनको अनुदान दिया। ये एक अग्रणी कृषक है तो इनको प्रेरित करके यहाँ झालावाड़ ज़िले में ये प्लांट लगाया है।
विभाग द्वारा मुझे महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गंगानगर, पंजाब, हरियाणा सबरे मुझे मशीनें दिखाई गई हैं, जिसके बाद में मैंने मशीन ला के मशीन लगा ली गई हैं। और तो यहाँ पर किसानों को इसका काफ़ी फ़ायदा मिलेगा।
किसान यहाँ सीधे संपर्क करके अपने खेत का माल तुड़वा करके यहाँ ग्रेडिंग करवा करके भी व्यापारियों को सीधा बेच रहे हैं। तो जो उत्पाद उनको बारह रुपये चौदह रुपये में बिकता था, वो यहाँ ग्रेडिंग करने के उपरांत उनको सत्रह रुपये अट्ठारह रुपये तक पड़ रहा है। यहाँ गर्दनखेड़ी ग्राम के अंदर फार्मर्स प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बना करके यहाँ के एक हज़ार किसानों को इस प्लांट के माध्यम से जोड़ने का प्रयास चल रहा है। तो जब किसान यहाँ अपने उत्पाद को लाकर ग्रेडिंग, वैक्सिंग और पैकिंग करा करके अगर व्यवसाय करेंगे तो निश्चित तौर पर जो बाज़ार में उनको भवा यहाँ जो भवानी मंडी के अंदर उनको दर मिलती थी, उस दर से अच्छी दर पर ये अपना उत्पाद बेचेंगे और कम से कम तीन से चार रुपये प्रति किलो का अतिरिक्त आमदनी प्राप्त होगी। यहाँ वर्तमान में रोज़ाना ढाई हज़ार कैरेट्स का माल का ग्रेडिंग, वैक्सिंग और पैकिंग का काम चल रहा है और छः से सात ट्रक रोज़ाना यहाँ से लोड होकर के पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में जा रहे हैं। इस प्लांट को शुरू हुए ये पहला ही वर्ष है और इसको देख करके अन्य उद्यमी भी यहाँ मोटिवेट हुए हैं और तीन से चार काश्तकार और तैयार हो रहे हैं जो इस वर्ष नए ग्रेडिंग वैक्सिंग प्लांट लगा करके यहाँ कार्य करेंगे। तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये रहा कि गर्दनखेड़ी ग्राम के आसपास के सौ डेढ़ सौ मज़दूरों को इस पर रोज़गार मिल रहा है और व्यापारी बाहर से आके सीधा माल खरीद रहे हैं, तो बीच में मीडिएटर्स कम होने से किसानों को अपने उत्पाद का उचित मूल्य मिलने लगा है।